नमस्ते बच्चों, कक्षा सात, विषय विज्ञान और लेसन है छठा, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। इसके बारे में अपने पहले पढ़ चुके हैं तो इसके क्वेश्चन उत्तर देखते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि निम्नलिखित प्रक्रमों के अंतर्गत होने वाले परिवर्तनों को भौतिक या रासायनिक परिवर्तन के रूप में वर्गीकृत करना है कि कौन से परिवर्तन भौतिक है, कौन से रासायनिक। रासायनिक परिवर्तन किसे कहते हैं कि जिन परिवर्तनों में नई चीज बन जाती है उसे क्या कहते हैं, रासायनिक परिवर्तन, नया उत्पाद बन जाता है। और जिन परिवर्तनों में कोई नया रासायनिक पदार्थ नहीं बनता उन्हें क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन कहते हैं। अब भौतिक परिवर्तन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान क्या बनता है, भोजन बनता है, तो ये कौन सा परिवर्तन हो गया, रासायनिक परिवर्तन। जल में शक्कर को घोलते हैं तो घोलने के बाद वापस अपने उसको प्राप्त कर सकते हैं, तो ये कौन सा परिवर्तन हो गया, भौतिक परिवर्तन। कोयले का जल जाता है, राख बन जाती है, नया उत्पाद बन जाता है, तो यह कौन सा परिवर्तन हो गया, रासायनिक परिवर्तन। मोम का पिघलना क्या क्या है, भौतिक परिवर्तन है, रहती तो वो मोम ही है। एल्यूमिनियम के टुकड़े को पीटकर उसका जो पतला पत्थर बना देते हैं तो यह भी, इसमें भी कोई नया पदार्थ नहीं बनता। भोजन का पाचन हो जाता है, भोजन भोजन नहीं रहता, तो ये कौन सा परिवर्तन हो गया, रासायनिक परिवर्तन हो गया। इसके बाद देखो दूसरा क्वेश्चन क्या है कि बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है, ये बताना है अपने। तो लकड़ी के जो लट्ठे हैं उनको टुकड़ों में काटना एक रासायनिक परिवर्तन है, नहीं। लकड़ी को चाहे कितनी बार भी आप काट लो, रहेगी तो लकड़ी, कोई नया उत्पाद तो नहीं बनता, तो ये कौन सा परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन है। पत्तियों से खाद का बनना एक भौतिक परिवर्तन है, यह गलत है। पत्तियों से दूसरा उत्पाद बन गया, क्या बन गई, खाद बन गई, नया उत्पाद बन गया, उसको पुनः प्राप्त नहीं कर सकते, तो ये कौन सा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। जस्ते जिंक लोपित लोहे के पाइपों से आसानी से जंग नहीं लगती, तो यह कौन सा परिवर्तन है, जंग नहीं लगती, तो यह क्या है, सत्य है, जंग नहीं लगती। लोहा और जंग एक ही पदार्थ है, असत्य, अलग अलग पदार्थ हैं। भाप का संघनन रासायनिक परिवर्तन नहीं है, तो यह भी क्या है, सत्य है, तो ये भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि संघनित होकर वापस वही पदार्थ प्राप्त किया जा सकता है, तो यह क्या है, सत्य है, यह क्या है, सत्य है। तो इसके बाद देखो तीसरा है रिक्त स्थान, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना कि जब कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है तो यह कैल्शियम कार्बोनेट बनने के कारण, सी ए सी ओ थ्री बनने के कारण इसका जो पानी का रंग है वो दूधिया हो जाता है। खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। और ऐसी दो विधियां जिनके द्वारा लोहे को जंग लगने से बचाया जा सकता है, कौन सी है, पेंट कर सकते हैं या फिर यशद लेपन कर सकते हैं। और ऐसे परिवर्तन भौतिक परिवर्तन कहलाते हैं जिनमें किसी पदार्थ के केवल भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है, और ऐसे परिवर्तन जिनमें नए पदार्थ बनते हैं वे क्या कहलाते हैं, रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं।
अब देखो चौथा क्वेश्चन, जब नींबू के रस में खाने का सोडा मिलाया जाता है तो बुलबुले बनते हैं और गैस निकलती है, यह किस प्रकार का परिवर्तन है? यह रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि खाने का सोडा व नींबू मिलकर नमक और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाते हैं और उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण ही वो बुलबुले निकलते हुए दिखाई देते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखो, जब कोई मोमबत्ती जलती है तो भौतिक व रासायनिक परिवर्तन दोनों होते हैं, इनको समझाना है। भौतिक परिवर्तन तो ये है, गर्म होने पर मोमबत्ती की पिघल जाती है, लेकिन ठंडी होने पर फिर उसको ठोस मोम में बदल सकते हैं। ये तो क्या है भौतिक परिवर्तन। लेकिन रासायनिक परिवर्तन क्या है कि जो यह जो लोह के पास का मोम जलता है और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन कालिख, जल बाष्प और गर्मी के प्रकाश जैसे नए पदार्थ देता है। तो ये कौन सा परिवर्तन? दोनों ही परिवर्तन उत्पन्न होते हैं। इसके बाद देखो छठा क्वेश्चन कि आप कैसे दिखाएँगे कि दही का जमना एक रासायनिक परिवर्तन है। दही का जमना रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि दही जमने के बाद उसमें दही के गुण नहीं रहते, उसमें दही के गुण, दूध जमता है तो उसमें दूध के गुण न रहकर दही बन जाता है, दूध के स्वाद से वो अलग हो जाता है, नया पदार्थ बन जाता है। फिर दही से अपने मक्खन और लस्सी को प्राप्त करते हैं। तो ये सारे परिवर्तन क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। इसके बाद देखो सातवां क्वेश्चन की समझाइए कि लकड़ी के जलने और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काटने में दो भिन्न प्रकार के परिवर्तन क्यों माने जाते हैं। क्योंकि लकड़ी को भिन्न भिन्न टुकड़ों में काटने के बाद भी वह रहती तो लकड़ी ही है, उसके गुणों में तो कोई चेंज नहीं होता। पहले लकड़ी को जिस काम के लिए आग जलाने के लिए अपने काम लेते हैं तो टुकड़ों में काटने के बाद भी हम उसका यूज़ किसमें करेंगे? आग जलाने में ही करेंगे। लेकिन जब लकड़ी जल जाती है तो उसकी राख बन जाती है, उसमें वो लकड़ी के गुण नहीं रहते, तो वह दोनों परिवर्तन क्या है? अलग अलग हैं। कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल कैसे बनते हैं? तो एक पानी बीकर में पानी लेकर अपने उसमें सल्फ्यूरिक अम्ल की कुछ बूंदें डाल दें, फिर पानी को गर्म करें और उबलने लगे तो अब इसमें कॉपर सल्फेट डालें, तब तक डालें जब तक कि वह उसमें घुलता रहे। घोल को फिर छान लें, ठंडा होने दें, कुछ घंटों के बाद अपने उसमें क्रिस्टल देख सकते हैं। समझाइए कि लोहे के गेट को पेंट करने से उसका जंग लगने से बचाव हो सकता है। जंग लगने के लिए ऑक्सीजन और पानी दोनों की उपस्थिति जरूरी है, लेकिन जब उसके ऊपर पेंट की परत चढ़ जाती है तो फिर लोहा उस ऑक्सीजन और पानी के संपर्क में नहीं आता, तो उस पर जंग नहीं लगती, क्योंकि उसके ऊपर एक परत चढ़ गई है जो लोहे और ऑक्सीजन और पानी के बीच में आ जाती है। समझाइए कि रेगिस्तानी क्षेत्रों की अपेक्षा समुद्र तटीय क्षेत्रों में लोहे की वस्तुओं में जंग अधिक क्यों लगती है? क्योंकि समुद्र तटीय जो क्षेत्र है वहाँ पर नमी अधिक होती है, रेगिस्तान क्षेत्रों में पानी ज़्यादा नहीं होता वहाँ पर, तो इसीलिए तटीय क्षेत्रों में पानी अधिक होता है, नमी अधिक होती है, तो वहाँ पर जंग अधिक लगती है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखो, कि हम रसोई में जिस गैस का उपयोग करते हैं वह कौन सी है? एलपीजी। सिलेंडर में एलपीजी द्रव रूप में होती है और सिलेंडर से बाहर आते ही जो एलपीजी है वो किस रूप में आ जाती है? गैस रूप में जलती है। तो यह निम्न कथनों में परिवर्तन सही कथन कौन सा है? तो इसमें क्या है, जो प्रक्रम बी है, परिवर्तन ए होता है, गैस में परिवर्तित हो जाती है और फिर यही गैस जलती है तो परिवर्तन बी होता है। जब गैस जलती है तो उसमें नया उत्पाद बनता है तो वह कौन सा परिवर्तन होगा? रासायनिक परिवर्तन होगा। बारहवां क्वेश्चन देखो, बारहवां क्वेश्चन क्या दे रखा है कि अवायवीय जो जीवाणु हैं जैविक अपशिष्ट पदार्थों को अपघटित कर जैव गैस बनाते हैं, फिर जो जैव गैस है वो ईंधन के रूप में जलाई जाती है। पहला परिवर्तन ए है जब जैव गैस बनाते हैं। बी परिवर्तन क्या है? जब उसको जलाया जाता है। तो इन कथनों में परिवर्तनों से संबंधित जो सही कथन है उसको चुनना है। इन दोनों में ही क्या है, ये रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि देखो जो जैविक अपशिष्ट पदार्थ है वो किसमें बदले? जैव गैस में, तो ये नई चीज बनी। फिर जैव गैस जली तो उसमें भी नई चीज बनी, दोनों ही नई चीज बनी, तो दोनों ही परिवर्तन क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। तो ये आपका जो चैप्टर है पूरा हुआ। धन्यवाद।